21 जून 2020 21 जून 2020 को सूर्य ग्रहण है, इसलिए ये दिन काफ़ी ख़ास होने वाला है। ये साल का पहला सूर्य ग्रहण होगा। इस साल पड़ने वाले इस सूर्य ग्रहण को भारत में बहुत आराम से देखा जा सकेगा, इसलिए इसकी इम्पोर्टेंस और भी बढ़ जाती है। इसके साथ साथ एक और जो देखने में आई है बात कि 5 जून और 6 जुलाई के बीच में ये लगातार एक महीने में तीन ग्रहण पड़ रहे हैं, जिसकी वजह से इस समय पर हम इन सभी खास स्थितियों को देख सकते हैं। हम देख सकते हैं कि कैसे परिवर्तन आ रहे हैं, हम देख सकते हैं कि मौसम में कैसे बदलाव आ रहे हैं, मौसम के साथ साथ व्यक्ति के अपने स्वभाव में कैसे बदलाव आ रहे हैं। ये सब चीज़ें इस ग्रहण से हमने देख ली हैं और आगे भी देखते रहेंगे। मौसम में भी बहुत बड़े बड़े बदलाव अभी देखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ काम में, आर्थिक व्यवस्था में भी बहुत बड़े बड़े बदलाव देखने को मिलने वाले हैं। इस ग्रहण के समय में हम सब लोगों को क्या करना चाहिए जिससे हम सब लोग इन चीज़ों से बच सकें, इन आपदाओं से, इन समस्याओं से, इन मुश्किलों से बाहर आ सकें। तो इसके लिए पहले तो हमें यूनिवर्स की गाइडेंस चाहिए कि हमारे साथ क्या होने वाला है। अगर हमें ये पहले ही पता चल जाए तो हम सतर्क हो जाते हैं। और दूसरी तरफ हमें इसको समझना चाहिए कि ग्रहण जो है वो हमारे जीवन पर प्रभाव कैसे डाल सकता है। ग्रहण का प्रभाव हर व्यक्ति के जीवन पर अलग-अलग तरीके से हो सकता है। ऐसा नहीं है कि सबके ऊपर ग्रहण जो है वो बुरा ही प्रभाव डालेगा या सबके ऊपर अच्छा ही प्रभाव डालेगा। हमें इसको समझना पड़ेगा और जो लोग इसको समझकर हायर कॉन्शियसनेस के साथ जुड़ जाएंगे, जो लोग परमात्मा के साथ जुड़ जाएंगे, जो लोग अध्यात्म के साथ जुड़ जाएंगे, वो इस ग्रहण की आपदाओं से बचकर निकल जाएंगे। ऐसा नहीं है कि बाकी व्यक्ति इसमें फंसते चले जाएंगे, पर अगर आप भगवान से जुड़ते हैं, ग्रहण के समय में उन चीज़ों को फॉलो करते हैं जो ग्रहण के लिए बताई जाती हैं और इस समय पर पूजा पाठ करते हैं, साधना करते हैं, जो लोग मंत्र जाप कर सकते हैं वो मंत्र जाप करें, तो आप लोग ग्रहण की इन आपदाओं से आराम से बचकर निकल सकते हैं। सूर्य ग्रहण का जो समय है वो रहेगा सुबह सवा नौ बजे से लेकर तीन बजकर चार मिनट दोपहर के। इस समय में सूर्य ग्रहण जो है प्रारंभ हो जाएगा और तीन बजकर चार मिनट पर समाप्त हो जाएगा। उसका जो कंकन है यानी कि पूर्ण सूर्य ग्रहण जब कहा जाता है, ये समय रहेगा सुबह दस बजकर सत्रह मिनट पर और परमग्रास सूर्य ग्रहण होगा बारह बजकर तीन मिनट पर। तो ये पूर्ण सूर्य ग्रहण जो समाप्ति का समय है वो दो बजकर सात मिनट तक रहेगा। इस तरह से पूरे सूर्य ग्रहण की अवधि पाँच घंटे अड़तालीस मिनट की होगी। सूतक का जो प्रारंभ है वो 20 जून को हो जाएगा, रात को नौ बजकर पंद्रह मिनट पर सूतक प्रारंभ होगा और सूतक जब लग जाता है तो हमें अपने सारे कार्य जो हैं वो उसी तरीके से करने होते हैं। सूतक के समय में मंदिरों में नहीं जाया जाता, सूतक के समय में भगवान की मूर्तियों को हाथ नहीं लगाते। तो इस तरह से कुछ चीज़ों की सावधानी रखनी बहुत ज़रूरी होती है। चलिए अब जानते हैं कि सूर्य ग्रहण होता कैसे है और ये किस प्रकार से लगता है। जब चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच में आ जाता है, उसकी छाया पृथ्वी पर पड़ती है जो कि सूर्य की किरणों को धरती पर सीधे पहुंचने से रोकती है। तीनों खगोलीय पिंडों की स्थिति और दूरी के अनुसार तीन तरह के ग्रहण होते हैं। एक पूर्ण ग्रहण होता है, एक आंशिक ग्रहण होता है और एक वलयाकार सूर्य ग्रहण होता है। तो 21 जून को जो सूर्य ग्रहण है उसे हम वलयाकार बोल रहे हैं क्योंकि ये रिंग की आकार का दिखाई देगा। वलयाकार सूर्य ग्रहण क्या होता है? जब चंद्रमा पृथ्वी से अपनी अधिकतम दूरी के निकट होता है, ऐसे में सूर्य को वो पूरी तरह से नहीं ढक पाता और उसका बाहरी हिस्सा दृश्यमान रह जाता है, जो कि एक छल्ले की आकृति का होता है। इसे रिंग ऑफ फायर कहते हैं या इसे वलयाकार सूर्य ग्रहण कहा जाता है। इस सूर्य ग्रहण के समय पर आपको क्या गाइडेंस भगवान से मिल रही है, इसके लिए भी बात करते हैं। यहाँ पर मैंने आपके लिए कार्ड्स लिए हैं जिसमें से आपको कोई भी एक पाइल सेलेक्ट करना है। यहाँ पर फोर पाइल्स मैंने आपके लिए ली हैं। आपको कोई भी एक पाइल सेलेक्ट करनी है जो आपको अच्छी लगती है। इसमें पहला जो कार्ड होगा वो आपकी हेल्थ के लिए होगा और दूसरा करियर के लिए। ऐसा इसलिए किया है क्योंकि इस समय पर हम दो ही चीज़ों को लेकर ज़्यादा चिंतित हैं, एक हमारी हेल्थ और दूसरा हमारा करियर। कोविड नाइन्टीन के कारण ये दोनों चीज़ें ही प्रभावित हो रही हैं। तो चलिए जानते हैं कि आपके लिए ग्रहण के बाद की स्थिति और पूरा महीना आपकी स्थितियां किस प्रकार की रहने वाली हैं। 21 तारीख के बाद का समय आपके लिए कैसा रहेगा, चलिए जानते हैं। यहाँ पर जो फर्स्ट पाइल है उस पर ब्लैक कलर का क्रिस्टल है, सेकंड पाइल पे ब्लू कलर का क्रिस्टल है और थर्ड पाइल पे पिंक क्रिस्टल है और फोर्थ पाइल पे रेड क्रिस्टल है। आपको कोई भी अच्छा लगता है आप उसे चूज़ कर लें। उसके बाद हम आपकी रीडिंग को स्टार्ट करेंगे। जिन लोगों ने फर्स्ट पाइल को चूज़ किया है आपके लिए हेल्थ में जो कार्ड आया है वो है the fool card और इसके साथ साथ आपके करियर का कार्ड है एम्परर। यहाँ पर आपको हेल्थ के लिए थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत होगी। हेल्थ को थोड़ा सा आप अनअवेयर होकर ना चलें, ऐसा ना सोचें कि आपको कुछ नहीं होगा, आप बहुत बड़े जोखिम के ऊपर खड़े हुए हैं, तो इसलिए आपको बहुत ध्यान से चलने की ज़रूरत है। देखिए, जब हम यूनिवर्सल एनर्जी से गाइडेंस लेने की कोशिश करते हैं तो वो पहले ही हमें अवेयर कर देती हैं कि किस तरफ हमें जाना चाहिए, कहाँ पर हमें रुकना चाहिए। तो यहाँ पर the fool आपको दिखाता है कि सेहत का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए। जिन लोगों ने फर्स्ट पाइल को चूज़ किया है आपको ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि सेहत को लेकर आप बिल्कुल भी कोताही ना करें, आप बिल्कुल भी घर से बाहर ना निकलें। इस समय पर स्थितियाँ आपके लिए थोड़ी सी कमज़ोर बनी हुई हैं सेहत को लेकर, तो आपको इसकी चिंता करनी चाहिए। एम्परर आपके करियर के लिए आपको अवेयर कर रहा है कि करियर में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आप हेल्थ का ध्यान रखेंगे। तो इसलिए अगर आप हेल्थ का ध्यान रख लेते हैं तो फिर करियर भी अच्छा जाएगा और वहाँ पर भी आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। एम्परर यहाँ पर बताता है कि आप अपने डिसीजंस अच्छे से ले पाएंगे, आपने जो भी प्लानिंग्स की हुई हैं आप उसे इम्प्लीमेंट कर पाएंगे। ये समय आपके अच्छे डिसीजंस का समय है। इस समय पर आपने जो भी सोचा हुआ है, जो भी काम आपके पेंडिंग थे उन्हें आप कर पाएंगे। आप बहुत लॉजिकल होंगे इस समय पर, आप बहुत प्रैक्टिकल होंगे और इसके साथ साथ आप बहुत स्टेबल होंगे अपने करियर के लिए। आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी तरह की चिंता नहीं है जिन्होंने पाइल नंबर वन को सिलेक्ट किया है। तो इस तरह से आपको पूरी प्रोटेक्शन मिल रही है करियर को लेकर, पर हेल्थ का ध्यान रखिए। आगे बढ़ते हैं, जिन्होंने सेकंड पाइल को चूज़ किया है, ब्लू कलर का क्रिस्टल जिन्होंने चूज़ किया है, आपके लिए क्या मैसेज है? आपके लिए यूनिवर्सल मैसेज ये है कि आपको सेहत के साथ साथ करियर का भी ध्यान रखना पड़ेगा। आपके साथ कोई धोखा हो सकता है, आपका काम जो है वो दिक्कत में आ सकता है, काम छूट सकता है, नौकरी छूट सकती है और सेहत को लेकर भी आपकी चिंताएँ बढ़ सकती हैं। यहाँ पर मानसिक परेशानी भी मैं देख पा रही हूँ। नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स है और थ्री ऑफ स्वॉर्ड्स है, दोनों ही स्वॉर्ड्स के कार्ड्स हैं जो बताते हैं कि आपको मेंटली परेशान होना पड़ेगा, इसलिए आपको मेंटल टेंशन को दूर रखना चाहिए। कुछ ऐसे काम कीजिए जिससे मेंटल टेंशन से दूर रहें। थोड़ा सा व्यायाम कर सकते हैं, थोड़ी मेडिटेशन कर सकते हैं, जिससे आने वाली चिंताओं से आपको पहले ही मुक्ति मिले। कभी-कभी समय ठीक ना होने की वजह से हम मेंटली परेशान हो जाते हैं, तो हमें अपनी परेशानी पर ही काम करने की ज़रूरत होती है, अपने मन की स्थितियों को समझने की ज़रूरत होती है। इस समय पर हो सकता है कि लोग आपकी बातों को ना समझें, लोग आपसे इस तरीके का बिहेव करें कि आपको लगे कि आप बहुत ज़्यादा अकेले रह गए हैं, पर आपको खुद का साथ देना है, आपको खुद अपनी स्थितियों को कंट्रोल में करना है। अगर आप ऐसा नहीं कर पाएंगे तो फिर मुश्किल आपके लिए हो जाएगी। इस समय पर आपको अपनी नेगेटिविटी से दूर रहना है। जो बर्डन, जो स्ट्रेस, जो नेगेटिव थिंकिंग आपके मन में आ रही है, उनको दूर करने की कोशिश करें, उनसे दूर रहने की कोशिश करें। इस समय पर हो सकता है कि आपको नींद ना आने की प्रॉब्लम लगी रहे, आपको स्ट्रेस हो, आपको रेस्टलेसनेस फील हो, तो ऐसे में आपको अपने मन की स्थितियों को ठीक करने की ज़रूरत है। आप किसी मंत्र का जप ज़रूर करें। ऐसे में नमः शिवाय मंत्र का जप करें, पंचाक्षरी मंत्र है, बहुत अच्छा है, मन शांत होगा और इस ग्रहण के समय का आप लाभ उठा पाएंगे। इस मंत्र को करने से आपके मन की स्थितियां जो कमज़ोर हो चुकी हैं उनमें आपको बहुत अच्छा महसूस होगा। तो इस मंत्र को करके देखें। श्रद्धा और भाव के साथ जब आप इस मंत्र को करेंगे तो आपकी सेहत भी अच्छी हो जाएगी और करियर में आने वाली दिक्कतें भी दूर हो जाएंगी। अब बात करते हैं थर्ड पाइल की, जिन्होंने नंबर थ्री पाइल को चूज़ किया है। आपके लिए क्या मैसेज है, आपके लिए यहाँ पर हेल्थ और आपके करियर की क्या रीडिंग है, चलिए जानते हैं। आप लोगों के लिए जो आपका फर्स्ट कार्ड है, जो आपका हेल्थ कार्ड है, वो बहुत अच्छा है, बहुत पॉजिटिव है। आप इस समय पर बहुत पॉजिटिव हैं। स्टार कार्ड दिखाता है कि आप स्पिरिचुअली बहुत स्ट्रांग हैं। आपके लिए यहाँ पर बहुत अच्छा मैसेज है, आप वेल बैलेंस्ड एनर्जी हैं। आपके लिए आपका पास्ट, आपका प्रेजेंट, आपका फ्यूचर आपने खुद बैलेंस किया है। आप अपने फ्यूचर को लेकर बहुत ज़्यादा वरिड नहीं हैं, हेल्थ को लेकर भी बिल्कुल वरिड नहीं हैं, क्योंकि आप इमोशनली बहुत स्टेबल हैं, मेंटली बहुत स्टेबल हैं, फिजिकली बहुत स्टेबल हैं। आप लोग भगवान से जुड़े हुए लोग हैं और इसके साथ साथ आप भगवान का साथ हमेशा अपने साथ रखते हैं, जिसकी वजह से आप हमेशा पॉजिटिव रहते हैं। यही मैंने कहना चाहा है इस वीडियो में कि अगर आपको कोई भी तकलीफ़ है, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, तो सिर्फ भगवान का साथ अपने साथ रखिए और किसी की ज़रूरत नहीं है। जब हम अकेले होते हैं, जब हम बिल्कुल अकेला महसूस करते हैं इस भरी पूरी दुनिया में, तो भगवान ही है जो हमारा साथ दे सकते हैं। आपके करियर की रीडिंग को अगर देखा जाए तो यहाँ पर आप बहुत डेडिकेटेड हैं अपने काम के लिए, अपनी सक्सेस के लिए, फाइनेंशियल सिक्योरिटी के लिए।
आपने अपने जो गोल्स फिक्स किए हैं आप अपनी मेहनत के साथ उन तक पहुंचेंगे। सिचुएशन जैसी भी है, चाहे आपके लिए लॉकडाउन है, चाहे आपके लिए ग्रहण है, आप बहुत अच्छे तरीके से हर चीज़ को मैनेज करना जानते हैं। बहुत ही यहाँ पर मैं अच्छी एनर्जीज देख पा रही हूँ। एट ऑफ कॉइन्स है। एट ऑफ कॉइन दिखाता है कि आप बहुत हार्ड वर्किंग हैं, आप अपने काम में बहुत एक्सपर्ट हैं और उसे आप बहुत एक्सपर्टली हैंडल कर लेते हैं। तो ये एनर्जीज बहुत अच्छी हैं। आपको भगवान को उस समय पर जब ग्रहण हो तो याद ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि जब स्थितियाँ अच्छी होती हैं तब हम भगवान को कभी याद नहीं करते। जब हम ख़राब स्थिति में होते हैं, जब हम प्रॉब्लम में होते हैं, जब हम दिक्कत में होते हैं, तब हमें भगवान याद आते हैं। तो इसलिए अगर आप इस समय पर ठीक स्थिति में हैं, अब आप बहुत स्टेबल हैं, आपके पास सब कुछ है, आप बिल्कुल हेल्दी हैं, तब भी आप भगवान को याद ज़रूर करें। ग्रहण के समय में आप मंत्र जाप ज़रूर करें, ये सबके लिए ज़रूरी है, जो अच्छी स्थिति में है उनके लिए भी और जो बुरी स्थिति में है उनके लिए तो बहुत ज़रूरी है। तो पाइल नंबर थ्री अगर आपने सेलेक्ट किया है तो आपकी रीडिंग बहुत पॉजिटिव थी। अब बात करते हैं जिन लोगों ने पाइल नंबर फोर को चूज़ किया है, आपकी रीडिंग क्या कहती है। चलिए आपकी रीडिंग के बारे में जानते हैं। यहाँ पर आपके लिए है page of wand. Page of wands दिखाता है कि हेल्थ के लिए आपका ये समय अच्छा है, आपको कुछ नया स्टार्ट करना चाहिए, कुछ नए में आप कुछ नया सोच सकते हैं, जैसे अपनी डाइट में कुछ चेंजेस कर सकते हैं, आप अपने लिए एक्सरसाइज बना सकते हैं, एक्सरसाइज का रूटीन बना सकते हैं। ये टाइम आपके लिए कुछ नया स्टार्ट करने का है हेल्थ को लेकर। इसके साथ साथ आप आयुर्वेदा को अपना सकते हैं अपने जीवन में और ऐसी छोटी छोटी चीज़ें जो आपको एनर्जी दे सकती हैं, इन चीज़ों का इस्तेमाल कीजिए। आपके लिए आपका समय बहुत अच्छा है। हेल्थ को लेकर कोई बहुत ज़्यादा वरी की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर फायर एनर्जी है, तो फायर एनर्जी जो है वो आपके लिए कुछ ना कुछ चेंजेस लेकर आएगी, कुछ ना कुछ ऐसा चेंज जो आपके लिए कुछ नए एक्शन लेने का होगा, कुछ चेंजेस करने का होगा और कुछ नई चीज़ें आपके जीवन में आ सकती हैं। हेल्थ के लिए बहुत अच्छी रीडिंग है, बहुत अच्छे तरीके से आप अपनी हेल्थ का ध्यान रखेंगे। इस समय पर कुछ नया स्टार्ट करेंगे, कुछ नए काम स्टार्ट करेंगे। हो सकता है आप किसी स्पोर्ट्स एक्टिविटी में आगे बढ़ें। यहाँ पर आप स्पोर्ट्स में कुछ ना कुछ अपने लिए कोई एक्टिविटी करते रहेंगे। ज़रूरी नहीं है कि स्पोर्ट्स के लिए आप बाहर ही जाएं, बल्कि आप घर पर रहकर भी बहुत एनर्जेटिक फील कर सकते हैं। इसी तरह से आपके करियर के लिए द वर्ल्ड कार्ड दिखाता है कि कुछ ना कुछ नया आपके लिए होने वाला है। यहाँ पर भी आपने जो हार्डवर्क किया था, जो आप डिज़र्व करते हैं, वो फ्रूट आपको ज़रूर मिलेगा। ये समय आपके लिए आने वाला बहुत अच्छा हो जाएगा। ग्रहण के समय में आप बहुत ज़्यादा पूजा पाठ करें, आप किसी साधक की तरह साधना करें, आपके लिए समय बदलने वाला है। देखिए, कभी-कभी किसी किसी को नुकसान होता है तो कभी किसी को फ़ायदा भी होता है। तो आपके लिए यूनिवर्सल मैसेज है कि आपको इसका फ़ायदा मिल सकता है। तो इसलिए अगर आप भी इस ग्रहण के समय में जब बुरा वक्त चल रहा है तो आप अगर प्रार्थना करते हैं तो आपकी प्रार्थना यूनिवर्स ज़रूर सुनेगा। तो ये थी हमारी फोर्थ पाइल की रीडिंग। अगर आपको ये अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। धन्यवाद।